प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्ते। आज हम कक्षा सातवीं की पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन में पाठ नौ, क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण पढ़ेंगे। आइए पढ़ते हैं। सही जोड़ी बनाइए। अनंत वर्मन उड़ीसा, जगन्नाथ पुरी, महोदयपुरम केरल, लीला तिलकम केरल, मंगल काव्य बंगाल, लघुचित्र कांगड़ा। अगला प्रश्न है, बंगाल के मंदिरों की स्थापत्य कला के महत्वपूर्ण लक्षण क्या हैं? उत्तर देखिए बच्चों, बंगाल के मंदिरों की स्थापत्य कला के मुख्य लक्षण इस प्रकार हैं। नंबर एक, बंगाल में मंदिर ऐसे लोगों द्वारा बनाए जाते थे जो शक्तिशाली बन रहे थे। इनके माध्यम से वे अपनी शक्ति व भक्ति भाव को दिखाना चाहते थे। नंबर दो, मंदिर साधारण ईंटों तथा मिट्टी गारे से बने होते थे। नंबर तीन, इन मंदिरों की शकल या आकृति बंगाल की छप्परदार झोपड़ियों की तरह दो चाला और चौचाला होती थी। दो चाला यानी दो मंजिली, चौचाला यानी चार मंजिली। नंबर चार, इन मंदिरों का निर्माण एक वर्गाकार चबूतरे पर किया जाता था। नंबर पाँच, इन मंदिरों के भीतरी भाग में कोई सजावट नहीं होती थी, परंतु काफ़ी मंदिरों के बाहरी दीवारें चित्रकारी, सजावटी टाइलों तथा मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी। अगला प्रश्न है, बंगाल में मंदिर क्यों बनाए गए? उत्तर है, बंगाल में मंदिर निम्न कारणों से बनाए गए। नंबर एक, पंद्रहवीं शताब्दी के समय में बंगाल में विभिन्न जातियों के मध्य, अलग अलग जातियों के बीच मंदिर निर्माण को लेकर आपसी प्रतियोगिता ने मंदिरों के निर्माण में काफ़ी बढ़ावा दिया। नंबर दो, बंगाल में तेली जैसी साधारण जाति के लोग तथा धातु से संबंधित कारीगरों ने साधारण ईंटों और गारे के मंदिर बनाकर ईश्वर के प्रति अनुराग को व्यक्त किया। नंबर तीन, बंगाल में पाल वंश के शासकों तथा उनके उत्तराधिकारी शासकों ने मंदिरों के प्रति संरक्षण देने वाली नीति अपनाई, जिससे मंदिरों के निर्माण को बढ़ावा मिला। नंबर चार, बंगाल के मूर्तिकारों ने अपनी कला का प्रदर्शन करने के लिए मंदिरों का निर्माण करवाया। नंबर पाँच, संस्कृत भाषा और भारतीय संस्कृति को लोकप्रिय बनाने के उद्देश्य से यहाँ मंदिरों का निर्माण करवाया गया। अगला प्रश्न है, मणिप्रवालम क्या है? इस भाषा में लिखी पुस्तक का नाम बताइए। मणिप्रवालम एक शैली है, शैली यानी कला, जिसका शाब्दिक अर्थ है हीरा और मूँगा। इस भाषा में लिखी पुस्तक लीला तिलकम है। अगला प्रश्न है, कथक कथम के प्रमुख संरक्षण कौन थे? अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह। अगला प्रश्न है बच्चों, कथक के अलावा भारत में अन्य शास्त्रीय नृत्यों का वर्णन करो। भरतनाट्यम, तमिलनाडु का भरतनाट्यम। कथकली केरल, यानी केरल में कौन सा नृत्य है? कथकली। ओडिसी उड़ीसा, उड़ीसा में ओडिसी। आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी।
मणिपुरी मणिपुर में, मोहिनीअट्टम केरल में। अगला प्रश्न है, कथक के प्रति ब्रिटिश दृष्टिकोण कैसा था? ब्रिटिश प्रशासकों ने भारत की अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों की भांति कथक को भी नापसंद किया। धर्म ठाकुर कौन थे? ये एक क्षेत्रीय देवता हैं जिनकी पूजा अवसर अक्सर एक पत्थर या काठ की मूर्ति के रूप में की जाती है। चौदहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा था? लीला तिलकम। अगला प्रश्न है बच्चों, बारहवीं शताब्दी में गंगा वंश का प्रसिद्ध राजा कौन था? गंग वंश का प्रसिद्ध राजा कौन था? राजा अनंतवर्मन। अगला प्रश्न है, पंद्रह में अकबर ने किस प्रदेश को जीत लिया था? बंगाल को। रानी मैनावती के पुत्र का क्या नाम था? गोपीचंद्र। किस साहित्य में मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख मिलता है? बंगाल में। बंगाल में रचित तेरहवीं सदी का संस्कृत ग्रंथ कौन सा है? बुद्ध धर्म पुराण, बृहद धर्म पुराण। अगला प्रश्न 1850 से 1875 के दौरान नृत्य किस किन क्षेत्रों में फैला? कथक नृत्य किन क्षेत्रों में फैला? कथक गनक हरियाणा, पंजाब, बिहार, मध्य प्रदेश आदि प्रदेशों में फैला। पीर शब्द का क्या अर्थ है? यह फारसी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है आध्यात्मिक मार्गदर्शक। जातिवाद से आपका क्या अभिप्राय है? यह मानना है कि पेड़ पौधे, जीव जंतुओं, वस्तुओं और प्राकृतिक घटनाओं में भी जीवात्मा है, जातिवाद कहलाता है। तेरहवीं शताब्दी संस्कृत ग्रंथ कौन सा है? बुद्ध धर्म पुराण। बसोहली शैली किसे कहते हैं? लघु चित्रकला में एक साहसपूर्ण एवं भावपूर्ण शैली का विकास हो गया जिसे बसोहली शैली कहते हैं। अगला प्रश्न है, बैसोहली शैली में चित्रित सबसे लोकप्रिय पुस्तक कौन सी थी? भानुदत्त की रसमंजरी। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं शताब्दी और उसके बाद के वर्षों में हिमाचल प्रदेश में किस चित्र शैली का विकास हुआ और कहाँ? हिमाचल प्रदेश के इर्द गिर्द इर्द गिर्द यानी आसपास हिमालय की तलहटी में वैसो वैसोली शैली का विकास हुआ। अगला प्रश्न है, विजेताओं ने पुरी स्थित जगन्नाथ के मंदिर का निमंत्रण प्राप्त करने के लिए, करने के प्रयत्न क्यों किए? नियंत्रण नियंत्रण मानी उस पर काबू पाने के लिए। उड़ीसा में पुरी स्थित जगन्नाथ मंदिर ने समय के साथ साथ राजनीतिक महत्व भी प्राप्त कर लिया था। इसी कारण विजेताओं ने इस मंदिर पर नियंत्रण पाने का प्रयास किया। वे सोचते थे कि मंदिर पर उनके अधिकार से स्थानीय जनता उनके शासन को स्वीकार कर लेगी। अगला प्रश्न है, चारण भाटों ने सूरवीरों की उपलब्धियों की उद्घोषणा क्यों की? यहाँ सूरवीरों से अभिप्राय वीर राजपूतों से है। उनकी वीरता की गाथाएँ वीरता की कहानियाँ काव्यों तथा गीतों के रूप में सुरक्षित हैं। इन्हें चारण भाट गाते थे ताकि सूरवीरों की स्मृति स्मृति यानी यादगार को सुरक्षित रखा जा सके। इसके अलावा ये गीत अन्य लोगों ने भी सूरवीरों का अनुसरण करने का जोश भरते थे। जनसाधारण को ये गीत विशेष रूप से आकर्षित करते थे। अगला प्रश्न है, नादिर शाह ने भारत पर, नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया? सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। कहाँ के कलाकारों ने नई शैली विकसित कर दी? कांगड़ा। अगला प्रश्न है, गौड़ीय वैष्णव गौड़ीय वैठा आंदोलन के नेता कौन थे? चैतन्य देव। बंगाल के लोगों का प्रमुख धंधा क्या रहा है? मछली पकड़ना। मलयालम कहाँ पर बोली जाती है? केरल में। जगन्नाथ का शाब्दिक अर्थ क्या है? दुनिया का मालिक जो विष्णु का पर्यायवाची है। कौन सी शताब्दी में ब्रिटिश लोग उस क्षेत्र को जहां आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है? उन्नीसवीं शताब्दी में। कौन सी शताब्दी में से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर विभिन्न परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा है? लगभग आठवीं शताब्दी। कथक शब्द किस शब्द से निकला है? कथा से। इसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? संस्कृत तथा अन्य भाषाओं की कहानी। रासलीला किसे कहते हैं? राधा कृष्ण के पौराणिक आख्यान लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे, जिसे रासलीला कहते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, जयपुर कहाँ है? राजस्थान में। बंगाली में प्रारंभिक साहित्य को कितनी श्रेणियों में बांटा है? दो श्रेणियों में। कौन सी शताब्दी के अंत में यूरोप के लोग एक साम्राज्य के स, एक साम्राज्य को सदस्य मानते थे? अठारहवीं शताब्दी। तो बच्चों, हमारा ये पाठ पूरा हुआ, आपको समझ में आया होगा। बार बार पढ़ें। धन्यवाद।